हेलो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फॉल वाइट टैबलेट के बारे में जो कि इसका इस्तमाल प्रग्नेंसी के समय बहुत ज़्यादा खुन की कमी होती है या डेफिसिंसी होती है फॉलिक असिडगी तो उन से भी प्रपजों में फॉलिक असिडगा फॉल वाइट टैबलेट के इस्तमाल किया जाता है तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं फॉल वाइट टैबलेट के बारे में इसमें कॉम्बिनिशन क्या है कौन-कौन से प्रपजों में यूज गया जाता है इस्तमाल करने से क्या फाइदे होते हैं, क्या नुकसान है, किसे नहीं लेना है यह सभी बाते हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं तो बात करते हैं folvide tablet जो कि आपके पस के medical store पे बहुत ही आसानी से मिल जाता है पिफीजर कंपनी की बनाई ही मेडिसिन है, 45 टेबलिक के आपकिंग होता है और 60-70 रुपे की प्राइज में आसानी से यह मिल जाती है हमने यह बहुत ही बेसिक डिटेली के बारे में जाना फॉलवाइट टेबलिक के बारे में और प्रडुक की डिटेफिशने को पूरा करने में काफे फैदेमंद होता है बात करें पॉलिक अस्टिड के इस्त्माल को से प्र्परपस्य में Clay के दोरां के दौरां फॉलिक डिटे sépsis हो जाती है खून की कमी होती है तो उन से भीमिद इसे डिफिशिंसी को पूरा करने के लिए इस्तमाल करते हैं इसके साथ- 우리는 40ț. कि- जादा ब्लेडिंग होने में पाइल्ड पेसिंट होती है तो इनसे भी मेंनी Slowly काम ऑज़ा बहुत जादा देखने मिलती है इसके साथ- जर्वहज़द होता है उनमें भी बहुत जादा क्वालीपेसिट की डिफिसेंसी देखने को पिलती है तो उनसे भी में भी इसे इस्तमाल किया जाता है इसके अलावा सरीर में वीकनेस होना चक्कराना कमजूरी होना इस तरह के प्रॉडम्स होती है तो उनसे प्रपोजर में काफ़े फायदमन्द हो किया नुकसान है अगर आपको सूट नहीं करता है तो नॉर्मल सेच पे वामिटिंग, सर में धर्द, भूख न लगना, पेट में दर्द होना, कबजी की सिकायत, जी मिचलाना इस तरह के आपको साइट इपक्ट देखने को मिल सकता है किसे नहीं लेना है अगर आप किसी भीतर रहा कोई भी critical medical condition में आपको कोई medicine course रहा है या आप kidney patient है, BP patient है, Libre patient है तो उन से भी में डॉक्टर के सलहा और रेख देख देख के बाद ही इसे इसमाल करें तो उसमें भी डॉक्टर की सलहा और रेख देख के बाद ही इससे इस्तमाल करें तो यही था पॉलवाइट टेबलेट के बारे में जनकरी अगर आपको वीडियो रेजन करी अच्छे लेगी तो प्लीज लाइक किजेगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब किजेगा आपको यह वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद थेंक्यू फॉर वाचिंग